हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका exam study online में। और आज पढ़ेंगे हम savidhan ki anushuchiya के बारे में। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलते हैं पहले प्रश्न की ओर। तो वर्तमान में भारतीय savidhan में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? तो इसका आंसर है बारह। और जब हमारा savidhan लागू हुआ था तब इसमें कुल आठ अनुसूचियां थी और समय समय पर savidhan संशोधन होते गए और अनुसूचियों को जोड़ते चले गए। तो बात करते हैं सबसे पहले नौवीं अनुसूची की, क्योंकि सबसे पहले यही जोड़ी गई थी और यह पहला savidhan संशोधन था और इसको अठारह जून उन्नीस सौ इक्यावन में जोड़ा गया था। और इस अनुसूची में कहा गया है कि राज्य चाहे तो आपकी संपत्ति को अधिग्रहण कर सकती है। और इसमें अभी कुल मिलाकर दो सौ चौरासी अधिनियम है और इन और इन अधिनियमों को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती। लेकिन ग्यारह जनवरी दो हज़ार सात में एक savidhan की सभा की बैठक हुई और इसमें कहा गया कि अगर इन दो सौ चौरासी नियमों में से अगर कोई मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करता है तो उसे न्यायालय में चुनौती दी जा सकती है। अब बात करते हैं दसवीं अनुसूची की, जो कि बावनवें savidhan संशोधन उन्नीस सौ पचासी में जोड़ी गई थी। और इस अनुसूची में कहा गया है कि अगर कोई व्यक्ति राजनीतिक पद या लाभ के कारण कोई व्यक्ति दल बदल करता है तो उस व्यक्ति को अयोग्य करार ठहरा दिया जाएगा। ये थी हमारी दसवीं अनुसूची। और बात करें ग्यारहवीं अनुसूची की, तो इसे तिहत्तरवें savidhan संशोधन के द्वारा, जो कि उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ था, और चौबीस अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायतीय दिवस मनाया जाता है। और जब हमारे सीएम मतलब पीएम पीवी नरसिम्हा राव थे। और इस अनुसूची में कुल उनतीस विषय हैं और यह पंचायती राज्य संस्थाओं के कार्यों के बारे में है। अब बात करते हैं बारहवीं अनुसूची की, तो देखिए इसको शहरी क्षेत्रीय संस्थाओं के कार्यों के लिए बनाया गया था और इसमें कुल अठारह विषय हैं और इसे चौहत्तरवें savidhan संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे में जोड़ा गया। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो savidhan की द्वितीय अनुसूची का संबंध किससे है? तो इसका संबंध है महत्वपूर्ण पदकारियों के वेतन से। मतलब राष्ट्रपति की वेतन कितनी होगी, उपराष्ट्रपति कितनी होगी, इन सब के बारे में दूसरी अनुसूची में बताया गया है।
बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो भारतीय संविधान की तीसरी अनुसूची का संबंध है, तो इसका संबंध है शपथ तथा प्रतिज्ञा से। मतलब जितने भी राजनेता या फिर कोई उच्च पद के से न्यायाधीश, मुख्य न्यायाधीश शपथ लेंगे तो इसके बारे में तीसरी अनुसूची में बताया गया है। और हमारे राष्ट्रपति जी को शपथ मुख्य न्यायाधीश दिलाते हैं और, और राष्ट्रपति बनने की उम्र 35 वर्ष होती है। और हमारे पहले राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद प्रसाद थे, जिनका काल 1950 से उन्नीस सौ बासठ तक है। अब बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो संविधान की किस अनुसूची में प्रत्येक राज्य तथा संघ राज्य क्षेत्रों के लिए राज्य भाषा में स्थानों के आवंटन की सूची है? तो इसका आंसर है चौथा, मतलब चतुर्थी अनुसूची। और इस इसमें राज्यसभा की सीटों के बारे में बताया गया है कि किस राज्य में कितनी सीटें होंगी राज्यसभा की। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो निम्नलिखित में से भारत के संविधान के किस एक अनुसूची का संबंध स्वशासी जिला परिषदों से है? तो इसका आंसर है छठवीं अनुसूची। मतलब इसमें असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम राज्यों के जनजाति क्षेत्रों के बारे में बताया गया है। अब बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो आठवीं अनुसूची का संबंध है, तो इसका आंसर है भाषाओं से। और जब हमारा संविधान लागू हुआ था तो हमारे संविधान में कुल चौदह भाषाएँ थीं और समय पर इसमें भी संशोधन होते गए। और सबसे पहले उन्नीस सौ सड़सठ में जो कि इक्कीसवां संविधान संशोधन था, उसके तहत एक भाषा जोड़ी गई जिसका नाम था सिंधी। उसके बाद उन्नीस सौ बानवे में इकहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ और इसमें तीन भाषाएँ जोड़ी गई जिनके नाम थे कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली। इसके बाद 2003 आया और उसमें एक संविधान संशोधन हुआ जिसका नाम था बानवेवा संविधान संशोधन और इसमें चार भाषाओं को जोड़ा गया, मैथिली, संथाली, डोंगरी और बोडो। अब बात करते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो किस राज्य के आरक्षण विधेयक को नौवीं अनुसूची में शामिल किया गया है? तो इसका आंसर है तमिलनाडु। और इसके आरक्षण को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती क्योंकि नौवीं अनुसूची में आता है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो पांचवी अनुसूची का संबंध है, तो पांचवी अनुसूची का संबंध है अनुसूचित क्षेत्र एवं अनुसूचित जनजाति नियंत्रण से। ठीक है, क्लियर। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो सातवीं अनुसूची में कितनी अनुसूची आती हैं? तो सातवीं अनुसूची में आती हैं तीन। ये है संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। और राज्य सूची में केंद्र सरकार नियम बना सकती है और अभी इसमें कुल सौ विषय हैं और पहले इसमें संतानवे विषय थे। और राज्य सूची में राज्य सरकार बना सकती है और इसमें अभी इकसठ विषय हैं और पहले इसमें छियासठ विषय थे। और बात करते हैं समवर्ती सूची की, तो इसमें राज्य और केंद्र दोनों ही विषय मतलब नियम बना सकती है और इसमें पहले सैंतालीस विषय थे और अब इसमें बानवे विषय हो गए हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और देखते रहें exam study online. Thank you, आपका दिन शुभ हो।